हेलो एरिवान वेलकम है आपका आपके अपने चैनल डीके स्टिचिंग टिप्स में तो फ्रेंस आज की वीडियो में 4 मेटर फैब्रिक से हम फुल सूट की कटिंग करेंगे सलवार और सूट की तो वीडियो को फुल वोच कीजेगा फ्रेंस तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा और बहुत इजी तरीके से मैं आपको बताऊंगी 4 मेटर कपडे से फुल सूट की कटिंग करना तो ये देखे इस तरीके का ये फैब्रिक एमेर पास ठीक है इसके नेक पर ये वर्क है बस वैसे बाकी ये प्लेन है और इसकी स्लीव के लिए यहाँ पर वर्क दिया हुआ है तो उसको जो स्लीव के लिए वर्क है उसको हम पोंचे पर लेकर आएंगे तो किस तरीके से हम सूट की कटिंग करेंगे वीडियो में बने रहिएगा आपको अच्छी लगेगी तो ये देखे इस तरीके से वर्क है स्लीव के लिए तो फ्रेंट्स हम इसमें क्या करेंगे जो इस स्लीस के लिए वर्क है इसको हम स्लीस पर नहीं लेकर आएंगे इसको हम पोचे पर लेकर आएंगे सलवार पे ठीक है तो इसमें क्या दिक्कत है? देखे, friends, जैस आप दिख रहे हैं इसका जो NAC है वो बिलकुल ही यहाँ पर छोटा है यह देखी, आप देख रहे हैं ठीके, तो इस NAC को हम किस तरीके से बनाएंगे? तो इसमें यह दिक्कत है कि NAC को हम किस तरीके से बनाएं और customer ने बोला है कि जो neck है हमारा वो 7 इंच का बनाना तो इसको किस तरीके से बनाएंगे तो friends इस वीडियो में ये आपको नहीं बताऊंगी क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी तो इससे अगली जो वीडियो आएगी उसमें मैं आपको बताऊंगी कि अगर हमारे neck में दिक्कत हो तो किस तरीके से बनाएं तो अब देखिए मैं जो कपड़ा है उसकी कितने मीटर कपड़ा है हमारे पास वो मैं आपको बता देती हूँ कपड़ा मैंने यहाँ पर fourfold कर लिया है ठीक है यहाँ से तो अब मैं यहाँ पर देखिए आपको बताती हूँ कितना कपड़ा है यह हमारे पास तो यह दिखिए यह 39 inch हमारा एक मीटर होता है तो उसमें fourfold हमारा कपड़ा है तो यह देखिए 39 से एक दो point हमारा यहाँ पर कपड़ा कम है ठीक है ज्यादा नहीं है चार मीटर से चार मीटर से कुछ ना कुछ कमी है हमारे पास कपड़ा तो चार मीटर में किस तरीके से cutting करेंगे हम सूट की कहां से हमने कौन सा पाट निकालना है सूट से ठीक है तो वीडियो में बने रहेगा फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आएगी तो सबसे पहले हमने क्या करना है यहां पर यह देखिए जो हमारे नेक बना हुआ है कपड़े पर उसका सेंटर हमने करना है अच्छे से और सेंटर करके और कपड़े को इस तरीके से डबल फोल्ड करके हमने यहां पर विछा लेना है ठीक है यह देखिए यहां से हमने नेक का सेंटर करना है कपड़े का हमने यह नहीं करना है हमने नैक देखना है और नैक का हमने सेंटर करना है ठीक है और फ्रेंट्स इसमें एक दिकत और है यह मैं आपको बताती हूँ यह देखिए जैसे हमने यहां पर सेंटर किया है नैक का तो यहां पर यह देखिए जो नैक का यहां से कम याज जादा हो रहा है तो हमने सेंटर किया तो लेकिन हमने सेंटर इसका कहां से करना है देखिए यहां से इसका सेंटर नहीं करना है सेंटर हमने जो नीचे की साइड यहां पर बटन लगते हैं हमारे ठीक है इस तरीके के नेक में जहां पर बटन लगते हैं वहां से हमने इसका center करना है अगर उपर के side हमारा यहां पर छोटा या बड़ा आ या फिर जो इसकी चोड़ाई है कम जादा हो रही है तो उसमें इसको हम बाद में adjust कर लेंगे ठीक है अब यहां पर हम इसकी length ले लेते हैं length हमने यहां पर जितनी भी लेनी है आप अपनी मर्जी के अकोडिग जितनी आपनी लैंथ रकनी है उसमें आप 3 इंच एड करके और इसकी कटिंग कर लिजेगा तो मैंने यहाँ पर इसकी लैंथ के अकोडिग कपड़े को कटिंग कर लिया है अब यहाँ पर हम कुट्टी के लिए कपड़ा निकाल जो भी हमारा हिप साइज होगा उसका फोर्थ भाग करके हमने मार्जन उसमें पलस कर देना है और कपड़े को यहां से कटिंग कर लेंगे ठीक है यह फ्रेंट पार्ट के लिए हमारा कपड़ा यहां पर हम निकाल लेंगे तो यह देखे कटिंग मैंने कर लिया है और आब हम टीक है उसी के एकोडिंगम हमने कट्के और विडियो को वीडियो प्रक्टि कर हो जाएगी मैं आपको बताऊंगी कि हुए celebrities कोंस्ट निकालना है це quartz जाएगी हुए Hungary तो आप देखिए ये side से हमारे जो back or front हमने part cut किये हैं उससे कपड़ा निकला है हमारा इसको हम use में लेंगे तो इसको side में रख देते हैं अब देखिए जो भी कपड़ा हमारी पास यहां पर बचा हुआ है उसको देखते हैं ये कपड़ा हमारा कितना है तो सबसे पहले हम य देखिए सलवार की length हम यहां पर लेंगे 36 inch तो इसमें 8 inch की friends मैं belt निकाल लूँगी क्योंकि जो इसकी length है उसमें कपड़ा हमारा ज्यादा लगेगा अगर हम 7 inch की belt लेंगे तो उसमें कलिया हमारी नहीं लेंगी तो इसमें 8 inch की belt निकाल लूँगे आप 9 inch भी निकाल सकते ह तो अब देखिए 8 inch tape हम बाहर की side निकाल लेंगे इसमें यहां पर 36 inch हमारी सलवार की length है तो इसमें 3 inch हम add कर लेंगे 39 inch पर हम यहां पर mark लगा लेंगे यहां तक हमारे जो part होंगे सलवार के पल्ले वो होंगे अब देखिए यहां पर इस side पर हमारे पास यही कपड़ा ठीक है तो वो किस तरीके से निकालेंगे वो मैं आपको बताऊंगी यह देखिए बस यही कपड़ा है हमारे पास तो पहले हम इसके पल्ले निकाल लेते हैं इसको fold कर लेंगे यहां से कपड़े को fold करके फिर दोनों पल्ले हम यहां पर निकाल लेंगे इसकी cutting कर लेंगे यह देखिए ठीक है और इस तरीके से अगर हम कपड़े की कटिंग करते हैं तो उसमें आसानी रहती है अगर सिंगल कपड़े की कटिंग करते हैं तो उसमें दिक्कत हो जाती है और फैंस एक देखिए हमें यहाँ पर भी ध्यान रखना है कि जो हमारे यह वर्क है यह हमारा एक दूसरे के उपर आना चाहिए यानि कि एक दूसरे के बराबर होना चाहिए कई बार क्या होता है कि जो हमारे पोंचे पर ये वर्क आएगा एक हमारा नीचे की साइड चला जाता है एक उपर की साइड चला जाता है ठीक है तो उस तरीके से हमारे सलवार की लुक बिल्कुल ही खराव हो जाती है बिल्कुल अच्छा नहीं लगता है तो हमने यहाँ पर भी ध्यान रखना है जो work है उसको equal करके और फिर पल्ले की cutting करें अब यहाँ पर देखिए जो work है उसका भी हम यहाँ पर center कर लेंगे ठीक है अगर पल्ले की चोड़ाई इसमें जादा है तो नीचे की साइड से हम इसको कट कर देंगे और इसमें वैसे भी अगर चोड़े पल्ले रहेंगे तो सलवार हमारी इसमें सही बन जाएगी ठीक है तो हमें इसमें पूरे ही पल्ले रख लेते हैं यह देखिए अब नीचे की साइड से अगर आपको जो सलाई है वो नीचे तक लेकर आनी है पूँचे तक तो आप इसको इस तरीके से कटिंग कर दीजिए जितने भी पोचे आपने रखने हैं उसके according ठीक है अब देखें नीचे की साइड से ये इसमें धागे निकल रहे हैं तो इसको भी हम यहां से cutting कर देंगे तो ये लिजे पल्ले हमारे cutting हो गए हैं आप देखें फ्रेंट्स इसमें हमने इसकी कलिया निकालनी है जो ये कपड़ा हमारे पास बचा था इसको हम डबल फोल्ड करके बिछा लेंगे इसको भी हमने डबल फोल्ड रखना है और आप देखें बैल्ट के लिए हमने 8 इंच न अब देखें इसके आप ओजिट साइड हमने फिर से सलवार की लेंद के लिए मार्क लगाना है आठ इंच बैल्ट निकाल के ठीक है और धाइंच पर ये देखें दोनों साइड से ये मार्क मैंने यहां पर लगा लिया है और एक दूसरे को मिला देंगे इस तरीके से दो इ करेंगे इसमें तो आसन हमारा कम है तो इसमें हम क्या करेंगे जो हमारा आसन कम है कि जो सर्ट हमने यहां पर निकाली है तो सर्ट के साइड से जो हमारा कपड़ा यहां पर निकला हुआ है तो उससे हम यहां पर चार कलिया और कटिंग करेंगे और इसमें जॉइंट करेंग निए ठीक है। क्योंकि इस में जो हमारा आशन है आशन भी हमारा इसमें कम है और बैसे अगर इसको कटिंग करेंगे तो इसमें भूत ही हमारी हल्की यहाँ पर सलवार बन जाएंगी ठीक है तो इसके लिए रह को लिए रही श्की जो क्पडा निकला था इसको हम side में निकाल लेते हैं और उसको use कर लेंगे फिर बाद में ठीक है तो देखे यहां पर 10 इंच मैंने आसन लिया है तो 10 इंच पर यह side में mark लगा लेंगे इस तरह क्ता से ठीक है यह देखे श। था क्पडा कियोंकि फूर कल्या में हमने कने काटिंग करनी है इसार में हम धोड़ी सी कुलाई देते हुए इसके यहां पर कटिंग कर देगे इस दाशिक है है अब यहां से इसकी cutting करेंगे तो यह देखें यहां से कटिंग कर लिए हैं यह लिजे तो यहाँ पर यह चार कल यह हमारी निकल गई है अब जो यह कपडा निकला है इसको भी हम यूज में ले लेंगे नैक वगरा या पोंचे वगरा में ठीक है यह दिखे इस तरह से यह हमारी यहां पर joint हो जाएंगे और आप देखे जो यहां पर joint है joint को हम अलग कर लेते हैं यह देखें ठीक है और यह side से कपड़ा निकला है इसको भी हम use में लेंगे जो belt वगारा या पखेश्लीज वगारा हम बनाएंगे उसमें और पल्या आप जो जो जोइंट है उनको भी अलग कर लेते हैं तो यह लेजे कलिया हमारी यहां पर कटिंग हो गई है और फ्रंस मां आपको यहां पर दिखा देती हूं कि जो हमारी कलिया हमने कट की हैं उनका घेर भी कितना आया है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह रिखी पल्ले भी मैंने यहाँ पर रख दिये हैं और यह रिखी तो बिल्कुल भी हलकी हमारे इसमें सलवार नहीं वनेगी और चार मीटर हमारा यह फैब्रिक था ठीक है यह रिखी तो बिल्कुल हमारी सेमी पटियाला जो सलवार होती है वो हमारी यहाँ पर बन गई है ठीक है तो आप देखी फ्रेंट्स हमने इसमें कलियां कट कर ली हैं कुर्ति की कटिंग हो गई है और पल्ले हमारे इसमें कटिंग हो गई है अब हमारे रहते हैं बैल्ट बनानी है हमने और स्लिस बनानी है ठीक है तो वो हम कौन से कपड़े से कहां से निकालेंगे ये मैं आपको बताती हूँ अब देखिए जो हमने कुर्टी का बैक पार्ट निकाला था उसके साइड जो कपड़ा निकला था वो हमने यूज में ले लिया है कलियों में अब जो फ्रेंट पार्ट से जो हमारे दो पीस निकले थे उनको देख लेते हैं कि इसमें हमारी बैल्ट बन जाएगी लेकिन हमने बैल्ट यहां पर बनानी है आठ इंच की तो यहां पर यह जो कपड़े की लंबाई थी वो यहां पर कम थी तो यह देखिए अब जो यह लगा लेंगे इस तरीके से और कपड़े को कटिंग कर देंगे ठीक है आप देखिए जो हमारी बैल्ट है उसकी चोड़ाई यहां पर कम है तो इसकी चोड़ाई को पूरा करने के लिए हम इसमें जोइंट लगा देंगे यह इस तरह से आप देखिए यह कपड़ा जो हमार यूज कर लेंगे, belt में, यहां से इसको cutting कर देंगे, और देख लेते हैं कि हमारी जो belt है वो पूरी हमारी यहां पर आ रही है, तो belt हमारी cutting हो गई है यहां पर, अब हमने sleeves की cutting करनी है, अब देखें, sleeves की cutting हम इसमें से कर लेंगे, जो front part कुट्टी का हमने cut किया था, उसके side से निकले थे न, जो 2 piece उससे हमारी sleeves बन जाएंगे, half sleeves हमने यहां पर बनानी है, तो यह देखे, 7 inch के हमने sleeves यहां पर बनानी है, तो उसके according हमने यहां पर marking कर लेनी है, और यह देखे, यहां से हम इसके गोलाई देदेंगे, और फिर इसके cutting कर लेते हैं, तो यह legit friends, मैंने यह यहां पर cutting कर ली है आप देखे दो पल्ले हमने यहां पर उठाने है और फ्रेंट आरम होल की जो हम छटाई देते हैं स्लीज को उसकी cutting कर देते हैं तो यह देखे स्लीज हमारी यहां पर कट हो गई है तो यह देखे फ्रेंट्स नैक और हमारे पहुंचे के लिए कपड़ा यूज करने के लिए हमारे पास यहां पर बच गया है तो मुझे उमीद है फ्रेंट्स आपको में वीडियो पसंद आई होगी और वीडियो पसंद कर दोड़ो प्टार करिया